छात्रों नमस्कार। आज हम लोग गुलाम शासकों की शासन व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे। उन सुल्तान शासकों के बा शासन व्यवस्था के बारे में पढ़ेंगे जिन्होंने भारत में 1206 से 1290 तक शासन किया। हम देखेंगे कि उनकी केंद्रीय सरकार और प्रांतीय सरकार कैसे चलती थी और उनकी आय के क्या-क्या साधन थे। तो छात्रों, शुरू करते हैं केंद्रीय सरकार से। केंद्रीय सरकार में सर्वप्रथम या संप्रभु सुल्तान होता था। व्यावहारिक रूप से दिल्ली का सुल्तान संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शासक था और उस पर किसी बाह्य शक्ति अथवा सत्ता का नियंत्रण नहीं था। वह पूर्ण रूपेण निरंकुश था। राज्य की कार्यपालिका का वह उच्चतम प्रमुख था। वही न्याय का स्रोत समझा जाता था और कानून की व्यवस्था करने का सर्वोच्च अधिकार उसी को प्राप्त था। इस प्रकार वह राज्य की संपूर्ण जनता का लौकिक प्रमुख तथा शासक और मुस्लिम संप्रदाय का धार्मिक प्रमुख भी था। उसकी शक्तियाँ अनेक तथा असीम थी, किंतु व्यावहारिक दृष्टि से वे सीमाबद्ध थी, क्योंकि उसे उलेमा की सलाह सुननी पड़ती थी और जनता के विद्रोह का सदैव भय बना रहता था। देश के अलिखित तथा परंपरागत नियमों का सम्मान करना भी आवश्यक था। सब परिस्थितियों के अंतिम विश्लेषण से हम इस परिणाम पर पहुँचते हैं कि सुल्तान की वास्तविक शक्ति उसके सैनिक बल पर निर्भर करती थी। यदि उसके हाथों में पर्याप्त शक्ति होती थी तो वह उपयुक्त सभी विचारों का उल्लंघन करके अपनी इच्छा अनुसार शासन कर सकता था। किंतु इस प्रकार के सुल्तान बहुत कम होते थे। इस संपूर्ण युग में बलबन ही एक ऐसा व्यक्ति था। शेष सभी यहाँ तक इल्तुतमिश भी अमीरों की राय लेता था और उनकी इच्छा के अनुसार कार्य करता था। तो संक्षेप में हम सुल्तान की शक्तियों के बारे में बात करें तो पाएँगे कि दिल्ली सल्तनत के गुलाम सुल्तानों का जो सुल्तान होता था वह सल्तनत में संप्रभु संप्रभु प्रभुत्व संपन्न और निरंकुश होता था। सभी प्रकार की न्यायिक, कार्यपालिका एवं विधायी शक्तियाँ उसी में निहित होती थी। वह राज्य की संपूर्ण जनता का लौकिक प्रमुख व शासक था और मुस्लिम संप्रदाय का धार्मिक प्रमुख भी था। हालाँकि उसके ऊपर खलीफा होता था।
सुल्तान की शक्तियाँ अनेक तथा असीमित थी, फिर भी उसे कई इश्यूज पर उलेमा की सलाह सुननी पड़ती थी। हालाँकि सुल्तान निरंकुश होता था, फिर भी उसकी सलाह के लिए मंत्री परिषद भी होती थी। परिषद का उस पर कोई नियंत्रण नहीं होता था, वो उसकी सलाह मानने के लिए बाध्य नहीं था। राजधानी में <clears throat> सुल्तान के अलावा कई मंत्री भी होते थे जो अलग अलग विभागों को संभालते थे। उनमें प्रमुख होता था वजीर। वजीर को प्रधानमंत्री कह सकते हैं। वह राजस्व व वित्त विभाग का प्रमुख होता था। अन्य मंत्रियों के काम का भी वह निरीक्षण करता था। वजीर मुख्यतया असैनिक अधिकारी था, किंतु कभी-कभी उसे सैन्य संचालन भी करना पड़ता था। सुल्तान की बीमारी, नाबालिग या राज्य के बाहर होने पर संरक्षक व राजगद्दी का कार्य भी देखता था। सैनिकों को वेतन संबंधी कार्य भी उसी का था। सैनिक वेतन संबंधी कार्यालय पर उसका नियंत्रण था। उसकी सहायता के लिए एक नायब होता था और एक विशाल सचिवालय था, जिसमें अनेक सचिव, दर्जनों क्लर्क तथा लेखाकार काम करते थे। उसकी सहायता के लिए मुसरी के मुमालिक, महालेखाकार तथा मुस्ताफ़ी ए मुमालिक महालेखा परीक्षक थे। महालेखाकार का कार्य था आय की सारी सूचना संधारित करना और मुस्तफ़ी मुमालिक का कार्य था जितना भी राज्य का व्यय होता था उसका हिसाब किताब रखना। दूसरे नंबर का जो मंत्री होता था उसका नाम था आरिज ए मुमालिक। यह सेना का प्रधान अधिकारी होता था। सेना इसके अधीन कार्य करती थी। सैनिकों की भर्ती, उनकी गणना, उनकी साज सज्जा, उनकी योग्यता संबंधी विषयों का प्रबंध उसके हाथों में होता था। सैनिकों तथा उनके अस्त्रों शस्त्रों, घोड़ों आदि का वह निरीक्षण करता था तथा यह देखना कि वे योग्यता से अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं या नहीं। इस प्रकार आरिज मुमालिक जो होता था वह रक्षा मंत्री के समान होता था। तीसरा, दीवाने इंसा। इस मंत्री का कार्य सभी शाही घोषणाओं व पत्रों के प्रारूप यानी मसविदे तैयार करना था। इसके अधीन भी अनेक सचिव व क्लर्क कार्य करते थे।
वह सुल्तान के साथ जाता था, जहाँ भी सुल्तान जाता था उसके साथ जाता था तथा उसके संपूर्ण कार्यों का अभिलेख या रिकॉर्ड तैयार करता था। चौथा प्रमुख मंत्री था दीवाने रसालात। यह आज के विदेश मंत्री के समान होता था। यह विदेशी तथा कूटनीतिक पत्र व्यवहार का कार्य करता था। जो राजदूत विदेश भेजे जाते थे अथवा विदेशों से आते थे, उनसे संपर्क में रहता था। यही इसका मुख्य कार्य था। इसके अतिरिक्त भी अन्य कई मंत्री होते थे जो इस प्रकार थे। बरीद मुमालिक, यानी मुख्य संवाददाता। बरीद मुमालिक गुप्तचर विभाग का प्रधान होता था। इसके अधीन अनेक संवाददाता व गुप्तचर कार्य करते थे। काजी मुमालिक, यह राज्य का प्रमुख न्यायाधीश होता था। यह न्यायपालिका का प्रमुख होता था और धर्म विभाग भी इसी के अधीन होता था। धर्म विभाग के अध्यक्ष की हैसियत से यह सदर जहां अथवा सदर उस सदूर कहलाता था। इसके अलावा भी राजधानी में और अनेक कई छोटे मंत्री होते थे जिनका संबंध सुल्तान के घरेलू प्रबंध से था, किंतु मंत्रियों की अपेक्षा उनका पद थोड़ा नीचा माना जाता था। ये होते थे वकीले दर। इसे हम शाही महलों का मुख्य प्रबंधक कह सकते हैं। इस हैसियत से उसका सुल्तान से निकट संपर्क होता था और उस पर उसका काफ़ी प्रभाव रहता था। यह अधिकारी सुल्तान का विश्वास पात्र व्यक्ति होता था। अमीर हाजिब, यह पदाधिकारी दरबार में शिष्टाचार व अनुशासन के नियमों को लागू करता था। यह सुल्तान तथा दरबारी पदाधिकारियों तथा जनता के मध्य कड़ी का कार्य करता था। इसी की अनुमति से सुल्तान दरबारियों व जल, जनता से मुलाकात करता था। अधिकतर अमीर हाजिब वरिष्ठतम व्यक्ति को बनाया जाता था। सरे जानदार, यह सुल्तान के शाही अंगरक्षकों का नायक होता था, यानी मुख्य अंगरक्षक होता था या अंगरक्षकों का प्रधान अधिकारी होता था। अमीर आकूर, यह शाही अस्तबल या घोड़ों का अध्यक्ष होता था। शहनाए पीला, यह हाथी विभाग या हाथियों का महत्वपूर्ण अधिकारी होता था। जितने भी हाथी होते थे उनके प्रबंध का कार्य इसी के हाथ में होता था। खासादार, यह शाही पोशाकची होता था। सुल्तान के और सुल्तान के परिजनों की पोशाकों और किस अवसर पर क्या पहनना है, बाहर जाना है तो क्या पहनना है, दरबार में क्या पहनना है, उत्सवों के समय कैसी ड्रेस पहननी है, इन सब चीज़ों का ये ध्यान रखता था। कुछ सुल्तानों के समय नायब ए मुमालिकत का पद स्थापित किया गया। यह सुल्तान का नायब था और वजीर से भी अधिक शक्तियों का प्रयोग करता था, किंतु साधारण समय में ऐसा नहीं था। नासिरुद्दीन महमूद के समय बलबन को नायब ए मुमालिकत नियुक्त किया गया था। बलबन के समय नायब ए मुमालिकत से सारी शक्तियाँ छीन ली गई थी। छात्रों, अब हम देखेंगे तथाकथित गुलाम सुल्तानों का प्रांतीय शासन। गुलाम सुल्तानों की सरकार समान तत्वों से बना हुआ सुदृढ़ संगठन नहीं था, बल्कि विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर आधारित थी। राज्य का ढांचा अत्यंत शिथिल था और अनेक सैनिक क्षेत्रों से मिलकर बना था। गुलाम सुल्तानों ने संपूर्ण राज्य को प्रांतों में विभागित विभाजित किया था। इन प्रांतों को इक्ता कहा जाता था। प्रत्येक इक्ता में एक अमीर या सूबेदार नियुक्त किया जाता था, जिसे इक्तेदार या मुक्ति कहा जाता था। इक्ते का प्रधान अधिकारी मुक्ति ही होता था। कभी-कभी इसको वली भी कहा जाता था और वली के पद पर सुल्तान के वंशजों को ही नियुक्त किया जाता था। अब हम देखेंगे मुक्ति के क्या कार्य होते थे। एकता में कानून एवं व्यवस्था बनाए रखने, राज्यों, राज्याज्ञाओं को लागू करने की जिम्मेदारी मुक्ति की होती थी। वहाँ पर शांति बनाए रखने की जिम्मेदारी भी मुक्ति की होती थी। वित्तीय एवं राजस्व शक्तियाँ भी मुक्ति के पास थी। समस्त राज्य की आय एवं व्यय हिसाब किताब की जिम्मेदारी भी मुक्ति की थी। राज्य में न्यायिक शक्तियों का उपयोग भी मुक्ति करता था। जब कभी सुल्तान मांग करता था तो उसकी सेना के लिए, उसकी सेवा के लिए मुक्ति को सैनिक टुकड़ियाँ भेजनी पड़ती थी। उपरोक्त कार्यों के बदले मुक्ति को भारी वेतन मिलता था, जो राज्य के आय से उसे दिया जाता था। उसके पास अपनी सेना तथा पदाधिकारियों के दफ्तर भी होते थे। राज्य की आय को प्रशासन पर खर्च करने के बाद बची आय मुक्ति को केंद्रीय सरकार में जमा करवानी पड़ती थी। सुल्तान जब चाहे तब राज्य का निरीक्षण भी कर सकता था।
एकता को यानी प्रांतों को जिलों में विभाजित किया गया था। उस समय ज़िले को शिक कहा जाता था। शिक आज के ज़िले के समान होता था। शिक का प्रधान अधिकारी शिकदर या शिकदार कहलाता था। शिक में यानी ज़िले में कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना तथा राजस्व एवं वित्तीय शक्तियाँ शिकदर के पास थी। शिक को पुनः छोटी इकाइयों में विभाजित किया गया था, जिन्हें परगना कहते थे। परगना वर्तमान तहसील के समान होता था। परगने के मुख्य अधिकारी आमिल एवं मुंसिफ होते थे। इनकी अलग अलग शक्तियाँ होती थी। आमिल का कार्य राजस्व कर उगाहना एवं कानून एवं व्यवस्था बनाए रखना था, जबकि मुंसिफ के पास परगने के न्यायिक अधिकार थे। प्रशासन की छो, सबसे छोटी इकाई गाँव थी या ग्राम थी। इसका एक मुखिया होता था और मुखिया के सपोर्ट के लिए कुछ मेंबर होते थे जो गाँव के विकास कार्य, आपसी झगड़े और अन्य सकारात्मक कार्यों को करते थे। अब हम छात्रों देखेंगे कि तथाकथित गुलाम सुल्तानों के आय के क्या-क्या साधन थे। तो इसमें एक होती थी खालसा भूमि। इक्तों के अतिरिक्त भी एक विस्तृत क्षेत्र होता था जिसमें अनेक जिले सम्मिलित होते थे और जिनका प्रबंध केंद्र सरकार करती थी, न कि मुक्ति। यह क्षेत्र खालसा कहलाते थे। यह क्षेत्र जागीर में नहीं दिए जाते थे, बल्कि इनसे केंद्रीय राजस्व विभाग सीधा राजस्व वसूल करता था। इस क्षेत्र के किसान अपने गाँव के मुखिया द्वारा सीधे सरकार को लगान देते थे। यानी ये सल्तनतकालीन अमीरों के अधीन जमीन नहीं थी, ये सीधे केंद्रीय सरकार या सुल्तान के अधीन जमीन थी, जिनके मुखिया नियुक्त किए गए थे। वो किसानों से कर वसूलते थे और सीधे केंद्र सरकार को जमा कराते थे। वित्तीय व्यवस्था या आय के अन्य क्या साधन थे, अब हम इसके ऊपर नज़र डालेंगे। दिल्ली सल्तन सल्तनत की आय के पाँच मुख्य साधन थे, जिनमें प्रमुख थे खराज, उस्र, जजिया, जकात एवं खम्स। इसके अतिरिक्त आय के अन्य स्रोत भी थे, जैसे खानों से होने वाली आय, भूमि में गड़ा धन, आयात कर, आबकारी कर, कारखानों से होने वाली आय आदि। अब हम जो पाँच प्रमुख कर थे उनके बारे में पढ़ेंगे। ये थे पहला खराज।
यह भूमि कर था जो हिंदू सामंतों तथा किसानों से वसूला जाता था। खेती की उपज तथा राज्य कर का अनुपात सदैव एक सा नहीं था। राजस्व की दर अनुमान अथवा पुराने हिंदू युग के राजस्व दस्तावेजों के आधार पर निश्चित की जाती थी। दूसरा कर था उस्र। यह भी एक भूमि कर था जो उस भूमि से वसूल किया जाता था जो मुसलमानों के अधिकार में होती थी, जो मुसलमान बोते थे या खेती करते थे और जो प्राकृतिक साधनों से सींची जाती थी। साधारणतया यह उपज का दसवां भाग होता था, इसलिए उसे उस्र कहते थे। तीसरा कर था जजिया। जजिया नामक कर जिम्मियों अथवा गैर मुसलमानों से वसूला जाता था। यह कर सरकार द्वारा जिम्मियों के जान माल की सुरक्षा के बदले लिया जाता था। इस कर के आधार पर समस्त हिंदू जनता को तीन वर्गों में विभाजित किया गया था। पहले वर्ग के लोग 48 दिरहम, दूसरे वर्ग के 24 दिरहम व तीसरे वर्ग के लोग 12 दिरहम की दर से जजिया अदा करते थे। स्त्रियां, बच्चे, साधु, भिखारी, विकलांग, ब्राह्मण और मंदबुद्धि और पागल इस कर से मुक्त थे। अगला कर है जकात। यह कर मुसलमानों पर लगाया जाता था और आय का एक बटा चालीसवां भाग या ढाई परसेंट वसूला जाता था। ये मुसलमानों के हित के कार्यों पर खर्च होता था, जैसे मस्जिदों की मरम्मत, धार्मिक संस्थानों का संचालन, उलेमा वर्ग की पेंशन व वेतन भत्ते एवं अन्य धार्मिक कार्य। अगला कर था खम्स। काफिरों के खिलाफ जो लूट का धन प्राप्त होता था उसका एक बटा पाँच राजकोष में जमा होता था और चार बटा पाँच भाग सैनिकों में बांट दिया जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के समय बाद में इसको अलग तरह से <clears throat> वितरित किया जाता था। अलाउद्दीन खिलजी के समय जो लूट का माल मिलता था उसका चार बटा पाँच भाग राजकोष में जमा होता था और एक बटा चार भाग सैनिकों में बांटा जाता था। आयात कर। आयात से आने वाले माल पर चुंगी वसूल की जाती थी। मुस्लिम व्यापारियों से ये ढाई परसेंट व हिंदू व्यापारियों से पाँच परसेंट वसूली जाती थी। तो छात्रों, ये थी गुलाम सुल्तानों की शासन व्यवस्था, यानी उनका प्रशासनिक ढांचा कैसा था, इस ढांचे में केंद्रीय सरकार कैसे काम करती थी और प्रांतीय सरकार कैसे काम करती थी, इसके बारे में अपन ने प्रकाश डाला। इसके अलावा गुलाम सुल्तानों के आय के क्या साधन थे उनके बारे में हमने पढ़ा। उस आय में जो प्रांत थे वहाँ से आय होती थी, खालसा भूमि से आय होती थी। इसके अलावा कुछ कर थे जैसे खराज, उस्र, जजिया, जकात, खम्स, आयात कार इत्यादि। छात्रों, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Thank you, धन्यवाद।